नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग deled 4th semester गणित की तैयारी कर रहे हैं और इसी के क्रम में हमने बैच 2013 से लेकर बैच 2018 तक जितने भी 4th semester गणित के प्रश्न पत्र आए हैं उन सभी प्रश्न पत्रों को हम कवर कर रहे हैं मात्र तीन वीडियो में। इसका पार्ट वन हमने कल अपलोड कर दिया था, अब ये पार्ट टू यहाँ पर हम आपको देने जा रहे हैं। इसके बाद इसका पार्ट थ्री आ जाएगा और सभी क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएंगे। पिछले वीडियो में हमने जितने भी बहुविकल्पी प्रश्न थे वो सभी हल करके दिखाए थे और आसान भाषा में हल करके दिखाए थे ताकि आपके दिमाग में एक एक कॉन्सेप्ट अच्छे से सेट हो जाए। अब यहाँ पर हम अति लघुत्तरीय प्रश्नों को ले रहे हैं। जितने भी प्रश्न पत्र हैं सभी प्रश्न पत्रों के अति लघुत्तरीय प्रश्न लेंगे और उन सभी प्रश्नों को समझेंगे। आप ध्यान से वीडियो को देखिएगा क्योंकि हम बहुत आसान भाषा में आपको समझाते हैं ताकि ऐसे स्टूडेंट के भी समझ में आ जाए जो बिल्कुल भी गणित नहीं जानता हो या कह सकते हैं बहुत कमजोर होता है, सबके समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो को शुरू करने से पहले एक निवेदन है, अगर आपने अभी तक चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए और घंटी का निशान जरूर दबा लीजिए ताकि ऐसे ही videos का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। शुरू करते हैं आज का वीडियो। यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, एक शंकु का आयतन 100 पाई घन सेंटीमीटर है, यदि आधार की त्रिज्या 5 सेंटीमीटर है तो उसकी तिरछी ऊंचाई ज्ञात करो। सबसे पहले हम यहाँ पर शंकु का डायग्राम आपको बना के दिखा देते हैं, तब आपके ज़्यादा क्लियर होगा कि यहाँ पर ऊंचाई क्या होती है और आपकी यहाँ पर त्रिज्या क्या होती है और तिरछी ऊंचाई। ये जो आपकी है ये आपकी हो जाएगी ऊंचाई, ठीक, और ये जो ये वाली लाइन है ये आपकी हो जाएगी तिरछी ऊंचाई जिसे हम एल से डिनोट करते हैं, और ये जो लाइन है ये आपकी कहलाती है आर, ठीक है, आर यानी त्रिज्या। तो यहाँ पर आपको त्रिज्या दे रखी है, आर बराबर कितनी दे रखी है 5, और जो आपका आयतन दे रखा है शंकु का वो दे रखा है आपका 100 पाई दे रखा है, ठीक है, 100 पाई दे रखा है आयतन। अब यहां पर यह बताना है तिरछी ऊंचाई कैसे निकलेगी। तो तिरछी ऊंचाई का सूत्र होता है, तिरछी ऊंचाई बराबर under root H square plus R square. ये आप यहां पर पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे ये वाली, तो यहां पर क्या हो जाएगा, एल बराबर under root H square plus R square. ये होता है तिरछी ऊंचाई का सूत्र। तो हम यहां पर सबसे पहले एच निकाल लें क्योंकि हमारे पास आर तो दे रखा है, आर कितना दे रखा है 5 सेंटीमीटर आर दे रखा है, आयतन दे रखा है 100 पाई, तो आयतन का फार्मूला आप लगा दीजिए one by three pi R square H, ठीक है, बराबर 100 पाई कर देते हैं। तो एक बटे तीन गुणे बाईस बट्टे सात पाई की वैल्यू रख दी और आर की वैल्यू रख दी पाँच स्क्वायर और एच रख दिया बराबर सौ पाई कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये इधर पाई है, ये इधर बाईस बटे सात है, तो ये ये कट जाएगा, ठीक है, क्योंकि पाई पाई है दोनों। और यहाँ पर जो नंबर है बराबर के उस तरफ भेज देते हैं, एच बराबर सौ, ये तीन नीचे है तो सौ गुणे तीन हो जाएगा और एक ऊपर है तो एक नीचे आ जाएगा, ये पांच स्क्वायर ऊपर है तो पांच स्क्वायर नीचे आ जाएगा, यानी पच्चीस। क्लियर हो गई बात। अब इस पच्चीस से सौ को काटेंगे तो हो जाएगा चार, पच्चीस चौको सौ कट जाएगा और ये तीन गुणा चार तिया हो जाएगा बारह। तो यहाँ पर h बराबर कितना आ गया, h बराबर आपका आ गया बारह सेंटीमीटर। क्लियर हो गई बात। अब यहाँ पर हमें क्या करना होगा, h बराबर हो गया बारह सेंटीमीटर, तो h बराबर बारह सेंटीमीटर, तो इसी में हम वैल्यू रख देते हैं। तो यहाँ पर आप वैल्यू देखिए, L बराबर फॉर्मूला लिख देते हैं इसका, h square plus R square, ठीक है। अब यहाँ पर हमें क्या करना होगा, h की वैल्यू हम रख देते हैं बारह, तो h की वैल्यू हमने रख दी बारह स्क्वायर, r आपका प्रश्न में दे रखा था जो कि पांच था, पांच स्क्वायर कर देंगे तो बारह स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस प्लस पांच स्क्वायर कितना होता है पच्चीस, तो एक सौ चौवालीस अंडर रूट पच्चीस ये कितना होगा, ये हो जाएगा वन सिक्स नाइन। क्लियर बात, वन सिक्स नाइन हो जाएगा। तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए, एक सौ उनहत्तर किसका होता है आपका वर्ग, ये होता है तेरह का वर्ग। तो ये जो आपकी तिरछी ऊंचाई निकल के आ गई तेरह सेंटीमीटर आ गई। अब यहाँ पर अगर आपको कोई डाउट हो तो आप हमें बताइए। यहाँ आप देख सकते हैं ये आसानी से यहाँ पर प्रश्न को यहाँ पर सॉल्व कर दिया गया है। सबसे पहले हमने क्या किया, सबसे पहले यहाँ पर हमने देखिए आर लिख लिया, आयतन लिख दिया सौ पाई, सौ पाई लिख दिया और आयतन का फार्मूला लिख दिया एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर, एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर कर दिया। और उसके बाद यहाँ पर पाई पाई कट गया, एक बटे तीन आर स्क्वायर रखा पांच का स्क्वायर और इनको बराबर के उस तरफ भेज दिया, तो ये एक ऊपर था इधर आएगा तो नीचे हो गया, ये पांच स्क्वायर मतलब पच्चीस नीचे आ गया, ये तीन नीचे था ये इधर ऊपर चला गया। अब सबको काट लिया, पच्चीस चौको सौ कर लिया तो चार तिया बारह, एच की वैल्यू कितनी आ गई यानी ऊंचाई आपकी बारह आ गई। अब तिरछी ऊंचाई वाला सूत्र लगा दीजिए और आपका आंसर आ गया। एल बराबर कितना आया, तेरह आया। इस तरह आपने समझ लिया। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न यहां पर क्या कह रहा है, अगला प्रश्न है वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए।
जिसमें 1890 में गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण वर्ग हो जाए। देखिए जब गुणा की बात आए, जब भाग की बात आए, तो आप क्या करेंगे, ये जो संख्या दी होती है इसका आप गुणनखंड कर लीजिए। 1890, 1890 का जब आप करेंगे तो दो से सबसे पहले काटेंगे तो आएगा 945, फिर किससे काटेंगे, अब दो से तो कटेगा नहीं तो तीन से काट लो तो ये हो जाएगा 315, फिर से तीन से काटो, फिर से तीन से काटेंगे तो ये आ जाएगा आपका 105, फिर से तीन से काटते हैं तो ये आपका आएगा 35। अब इसके बाद काटेंगे पाँच से तो पाँच सत्ते पैंतीस और सात। तो यहाँ पर आपने देखा ऐसी संख्याएं यहाँ पर हम लेंगे जिनका जोड़ा नहीं बनता है। तो 1890 में गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण वर्ग हो जाए तो हम ऐसी संख्या लेंगे जिनका जोड़ा नहीं बना। जैसे ये देखिए तीन तीन का जोड़ा बन रहा है, दो का जोड़ा नहीं बन रहा, तीन का जोड़ा नहीं बनना, पांच का जोड़ा नहीं बनना, सात का जोड़ा नहीं बनना। अगर इनके जोड़ीदार मिल जाएं तो जो संख्या होगी वो गुणनफल हो जाएगी, ए, मतलब गुणनफल पूर्ण वर्ग हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर दो का जोड़ा नहीं मिल रहा और ये तीन का नहीं मिल रहा, पांच का नहीं मिल रहा, सात का नहीं मिल रहा, तो इन्हीं का हम मल्टीप्लाई कर देंगे और यही आपका आंसर आ जाएगा। दो गुणे तीन गुणे पांच गुणे सात, तो यहाँ पर इनका मल्टीप्लाई हो जाएगा आपका 210। तो हम ये कह सकते हैं कि 210 वह छोटी से छोटी संख्या है जिसमें 1890 में गुणा करने पर गुणनफल पूर्ण वर्ग हो जाएगा। यानी 1890 में अगर हम 210 का गुणा कर दें तो जो गुणनफल आएगा वो आपका पूर्ण वर्ग होगा। उम्मीद करते हैं ये भी आपके समझ में आ गया होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लिखा हुआ यदि चतुर्भुज के अंतःकोणों का अनुपात तीन चार पाँच छह है तो सबसे बड़े कोण को ज्ञात करो। देखो अगर हम यहाँ पर कोण को मान लें x, तो यहाँ पर कोण कौन कौन से हो जाएंगे, तीन एक्स हो जाएंगे, चार एक्स हो जाएंगे, पांच एक्स हो जाएंगे और छह एक्स हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे बड़ा कौन सा कोण है, छह एक्स है। और हमें यह भी पता है कि जब इन चारों को जोड़ देते हैं तो जब अंतःकोणों का योग होता है, यानी चतुर्भुज के अंतःकोणों का योगफल कितना होता है, 360 होता है। तो तीन एक्स प्लस चार एक्स प्लस पांच एक्स प्लस छह एक्स बराबर कितना रख दें, 360 रख दें। तो तीन चार सात पांच बारह बारह छह अट्ठारह, यानी अट्ठारह एक्स बराबर हो जाएगा 360 और ये 360 बटे अट्ठारह हो जाएगा। तो x की वैल्यू कितनी निकल के आ गई, x की वैल्यू निकल के आपके आ गई 20। ठीक, x की वैल्यू कितनी निकल गई, 20। और यहां पर पूछा जा रहा है कि सबसे बड़ा कोण, सबसे बड़ा कोण कौन सा है, तो सबसे बड़ा कोण आपका 6x है। तो 6x की वैल्यू रख देंगे, 6x की वैल्यू है 20, तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा कोण हो जाएगा वो होगा 120। तो यहाँ पर आपको पूरी लैंग्वेज लिखनी पड़ेगी, सबसे बड़ा कोण बराबर 6x।
और फिर उसके बाद x की वैल्यू रखेंगे छः इंटू बीस बराबर एक सौ बीस। तो यहाँ पर जो सबसे बड़ा कोण आपका निकल के आ गया एक सौ बीस। ओके, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, अगला प्रश्न देख लीजिए। ये कह रहा है कि अंडर रूट, ये सबसे पहले तीन और ये आपका लिखा हुआ है तीन माइनस तीन सौ तैतालीस गुणे पाँच सौ बारह। तो माइनस तीन सौ तैतालीस है, देखो तीन सौ तैतालीस का जो घनमूल होता है वो सात होता है, लेकिन यहाँ माइनस तीन सौ तैतालीस है तो ये माइनस सात हो जाएगा। पाँच सौ बारह है, पाँच सौ बारह का घनमूल कितना होता है आठ, तो आठ सत्ते छप्पन यानी माइनस का छप्पन इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गई बात? कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलिएगा, ठीक है। चलो अब आगे देखते हैं, अगला यहाँ पर क्या कह रहे हैं। अगला जो प्रश्न है, अगला प्रश्न है यहाँ पर एक पासा उछालने पर अभाज्य संख्याओं का समुच्चय ज्ञात करो। देखो जब एक पासा उछाला जाता है तो कौन कौन से नंबर हमें मिलते हैं, एक मिलेगा, नहीं तो दो मिलेगा, या तो तीन मिलेगा, या तो चार, या तो पांच, या तो छह। अब यहाँ पर बोल रहे हैं अभाज्य संख्याओं का समुच्चय ज्ञात करो, तो अभाज्य संख्या कौन सी होगी, दो होगी, तीन होगी और आपकी पांच होगी। तो अभाज्य संख्या तो यही है, तो यही आपका आंसर हो जाएगा। अभाज्य संख्या मतलब एक पासा उछालने पर अभाज्य संख्याओं का समुच्चय दो तीन पांच हो जाएगा। क्लियर हो गई बात। चलो अब आगे देखते हैं, अगला प्रश्न यहाँ पर क्या कहा रहा है। अगला प्रश्न है यहाँ पर कि एक 25 सेंटीमीटर भुजा वाले वर्गाकार कागज को मोड़कर बेलन बनाया गया है, तो बने बेलन का वक्र पृष्ठ ज्ञात करो। तो वक्र पृष्ठ ज्ञात करने का जो फॉर्मूला होता है, बेलन का वक्र पृष्ठ, बेलन का वक्र पृष्ठ होता क्या है ये आपको पता होना चाहिए, वो होता है two pi R H. Clear हो गई बात। तो ये चीज आप समझ लीजिए, टू पाई आर एच है। मान लेते हैं कोई आपका ये वर्ग है, ठीक है। अब इसको मोड़कर आपने क्या बना दिया, इसको मोड़कर आपने बना दिया बेलन, ठीक है, बेलन बना दिया और बेलन का वक्र पृष्ठ चाहिए। तो अब जैसे मान के चलते हैं ये आपका बेलन बन जाएगा, ठीक, ये नीचे हो गया, ये नीचे हो गया, ऊपर, ठीक है। तो इसकी जो आधार की जो परिधि होगी, आधार की परिधि जो होगी वो इसकी भुजा होगी। जैसे यहां पर हम कह सकते हैं परिधि बराबर कितनी हो जाएगी, two pi R, two pi R. परिधि इसकी कितनी हो जाएगी, जो वर्ग की भुजा होगी, तो टू पाई आर बराबर पच्चीस, क्योंकि पच्चीस ही वर्गाकार कागज की भुजा थी। अब जो भुजा की जो आपकी परिधि होगी, परिधि आपकी 25 हो गई, और जो इस बेलन की ऊंचाई होगी वो भी आपकी 25 हो जाएगी। क्यों हो जाएगी 25? क्योंकि ये वर्गाकार है, चाहे आप जिधर से भी मोड़ते तो इसकी ऊंचाई 25 ही होती और इसकी परिधि भी 25 होती। बेलन का वक्र पृष्ठ क्या है? टू पाई आर एच, तो टू पाई आर की वैल्यू निकल के आ गई 25, और आपकी एच कितनी है वो भी 25 है, तो हम कह सकते हैं 25 गुणे पच्चीस बराबर 625 आपका उत्तर आ जाएगा। तो बेलन का जो वक्र पृष्ठ होगा वो हो जाएगा 625 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर हो गई बात? उम्मीद करता हूं ये चीज आपको समझ में आ गई होगी कि जो वर्गाकार कागज है उसको मोड़ कर बेलन बनाया जा रहा है। तो जब उसको मोड़ कर बेलन बनाएंगे तो यहां पर इसकी जो ऊंचाई होगी बेलन की वो भी वर्गाकार कागज की भुजा के बराबर होगी, और जो आपका ये नीचे का आपका आधार बनता है, ये जो आधार होगा, आधार भी आपका भुजा के बराबर होगा। तो भुजा जो आधार होगा वो परिधि होती है, टू पाई आर होती है, ये टू पाई आर लिख दिया और भुजा के बराबर कर दिया तो टू पाई आर बराबर पच्चीस हो गया। और एच आपको मालूम है पच्चीस है, क्योंकि ये जो मोड़ा गया है तो इसकी ऊंचाई होगी वो वर्गाकार कागज के भुजा के बराबर होगी। तो दोनों को कर दिया गुणा। बेलन का वक्र पृष्ठ होता है two pi R H, two pi R पच्चीस दे रखा है, एच आपका ये पच्चीस हो गया, पच्चीस गुणे पच्चीस बराबर छह सौ पच्चीस सेंटीमीटर स्क्वायर। उम्मीद करता हूं कि ये आपके समझ में आया होगा। अब दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न यहाँ पर है, जो बैच 2014 का प्रश्न पत्र आया था उसको यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न है, एक 17 सेंटीमीटर लंबे और 7 सेंटीमीटर चौड़े आयत के चौड़ाई के परिता घुमाने पर बने बेलन का आयतन ज्ञात करना है। तो मान लेते हैं ये यहाँ पर आपकी लंबाई दे रखी, ये आपकी चौड़ाई दे रखी। जब चौड़ाई के परिता घुमाने पर, तो ये मान के चलते हैं जब घुमा देंगे तो ये एक तरीके से बेलन बन जाएगा। ठीक है, ये कैसा बन जाएगा? बेलन बन जाएगा। तो ये आपको हम बेलन बना के दिखा देते हैं, जैसे ये बेलन बन गया। ठीक, तो यहां पर ये देखिए, ये जो इसकी ऊंचाई होगी, ये ऊंचाई देखिए जिसके परिता घुमाते हैं वो बन जाता है आधार, यानी परिधि बन जाती है। जो बेलन की आधार होगी वही परिधि कहलाती है। तो वो क्या बन जाती है? वो चौड़ाई बन, जिसके परिता घुमाते हैं वही परिधि बन जाती है। यानी चौड़ाई के परिता घुमा रहे हैं तो जो चौड़ाई होगी वो परिधि बन जाएगी। और जो दूसरी भुजा होगी, यानी अगर चौड़ाई के परिता घुमा रहे तो चौड़ाई आपकी परिधि बन गई, तो बची आपकी कौन सी? लंबाई बची। तो जो लंबाई होगी वो ऊंचाई बन जाती है। क्लियर हो गई बात? ये चीज आपको समझ में आ गई। तो यहां पर इसकी ऊंचाई कितनी हो जाएगी? वो हो जाएगी सत्रह, और जो परिधि हो जाएगी वो आपकी हो जाएगी सात। तो परिधि का फॉर्मूला क्या होता है? टू पाई आर बराबर सात।
क्लियर हो गई बात। टू पाई आर बराबर हो जाएगा आपका सात। तो यहाँ से हम क्या करें, आर की वैल्यू निकाल लें। तो आर की वैल्यू हमने यहाँ से निकाल लिया, तो सात बट्टे टू पाई हो जाएगा, सात बटे टू इंटू बाईस गुणे सात, तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, सात सत्ते उनचास बटे चौवालीस। क्लियर हो गई बात। तो आर की कितनी वैल्यू आ गई, उनचास बटे चौवालीस। और हमें चाहिए क्या, हमें तो आयतन चाहिए। आयतन कितना होगा, आयतन क्या फार्मूला क्या होता है, आयतन का फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो आयतन का ये फार्मूला हो गया। तो पाई की वैल्यू रख देते हैं बाईस बटे सात, आर कितना आपका निकल के आया उनचास बटे चौवालीस, तो उनचास बटे चौवालीस स्क्वायर है तो उनचास बटे चौवालीस दो बार लिख देंगे, ठीक है। एच कितनी आई थी आपकी, तो एच हमने बताया था वो लंबाई के बराबर हो जाएगी, तो एच आपकी हो जाएगी सत्रह, तो ये हमने यहाँ पर सत्रह लिख दिया, ठीक है। अब इसको आप आराम से सॉल्व कर लीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। जैसे यहाँ पर हम सात से इसको काटेंगे, सात सत्ते उनचास हो जाएगा, बाईस से हम इसको काटेंगे तो बाईस दूना चौवालीस हो जाएगा। ऊपर क्या बच रहा है, सात उनचास गुणे सत्रह, और नीचे क्या बच रहा है, दो गुणे चौवालीस। तो ये सात गुणे उनचास गुणे सत्रह जब इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा पाँच हजार आठ सौ इकतीस और बट्टे हो जाएगा अट्ठासी, ठीक है। तो ये कितना, इसका उत्तर कितना आएगा, इसका उत्तर आपका आ जाएगा छाछठ दशमलव दो छः घन सेंटीमीटर। तो इस तरह आपने देखा इसका उत्तर कितना आ गया, एक सत्रह सेंटीमीटर लंबे और सात सेंटीमीटर चौड़े आयत को चौड़ाई के जब परिता घुमाएंगे तो बेलन का जो आयतन निकल के आएगा वो आएगा छाछठ दशमलव दो छः। क्लियर हो गई बात। चलो अब आगे देखते हैं। अगला यहाँ पर जो प्रश्न कह रहा है, एक बाग के आम में, एक बाग में आम के तेईस सौ चार पेड़ हैं, यानी कुल पेड़ कितने हैं, तेईस सौ चार, ठीक है। और बोल रहे हैं प्रत्येक पंक्ति में उतने ही पेड़ हैं जितनी की बाग में पंक्तियां। तो हमें बताना क्या है, पंक्तियां बताना, पंक्तियां की संख्या ज्ञात करो। अगर पंक्तियों को हम क्या मान ले, पंक्तियों को मान लेते हैं एक्स, तो प्रत्येक पंक्ति में पेड़ कितने हो जाएंगे, यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि जितनी बाग में पंक्तियां हैं उतने ही प्रत्येक पंक्ति में पेड़ हैं। तो प्रत्येक पंक्ति में पेड़ कितने हो जाएंगे, वो भी एक्स हो जाएंगे। पंक्तियां जब हम एक्स मान लें तो प्रत्येक पंक्ति में पेड़ भी एक्स हो जाएंगे। अब यहाँ पर हमें क्या होगा, हमें कुल पेड़ निकाल लेते हैं। कुल पेड़ कैसे निकलेगा, पंक्तियां कितनी हैं, एक्स हैं, और प्रत्येक पंक्ति में पेड़ कितने हैं, एक्स हैं। तो कुल पेड़ प्रश्न में भी दे रखा है दो हज़ार तीन सौ चार बराबर एक्स स्क्वायर। क्लियर हो गई बात। अब इसको क्या करेंगे, इसको हम अंडर रूट दो हज़ार तीन सौ चार करेंगे और या, मतलब यहाँ से स्क्वायर हटाएंगे तो इधर अंडर रूट लग जाएगा। तो तेईस सौ चार ये किसका वर्ग होता है? ये अड़तालीस का वर्ग होता है। तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं कि जो पंक्तियां हैं कुल मिलाकर वो हैं अड़तालीस। क्लियर हो गई बात। चलो अब आगे देख लेते हैं अगला यहाँ पर कौन सा प्रश्न है। अगला प्रश्न है tan forty five minus cot thirty plus two cos thirty plus minus sine ninety. तो टेन फोर्टी फाइव कितना होता है? ये होता है वन। कॉट थर्टी कितना होता है? रूट थ्री। ये कितना होता है? रूट थ्री। और ये आपका कॉस थर्टी कितना होता है? ये टू कॉस थर्टी है तो प्लस टू कॉस थर्टी कितना होता है? रूट थ्री बाय टू, ठीक। और साइन नाइन्टी कितना होता है? साइन नाइन्टी आपको मालूम है वन होता है। देखिए ये प्लस का वन है, ये माइनस का वन है तो कट जाएंगे, ठीक, ये कट गया। ये बचा माइनस का रूट थ्री प्लस ये टू टू कट जाएगा तो प्लस का रूट थ्री हो जाएगा, तो minus root three plus root three zero, इसका उत्तर आ जाएगा। क्लियर हो गई बात। चलो अब आगे देखते हैं अगला यहाँ पर प्रश्न क्या कह रहा है। प्रश्न संख्या नौ। प्रश्न संख्या नौ में कह रहे हैं समीकरण तेरह x minus thirty plus x square बराबर जीरो, इसकी वैल्यू आप निकालो। सबसे पहले हम इसको अरेंज कर लें, एक्स स्क्वायर इधर रख लें प्लस तेरह एक्स माइनस थर्टी बराबर जीरो। तो तेरह एक्स को दो पार्ट में आपको तोड़ना है। कैसे तोड़ेंगे? तेरह को पंद्रह और दो के फॉर्म में तोड़ ले, पंद्रह माइनस दो तेरह आ जाएगा और पंद्रह दूना तीस आ जाएगा। तो एक्स स्क्वायर प्लस पंद्रह एक्स माइनस दो एक्स माइनस तीस बराबर जीरो। यहाँ से हम x को कॉमन ले लेते हैं, यहाँ से x कॉमन लिया तो बचेगा x, यहाँ से x को कॉमन लेंगे तो बचेगा पंद्रह। अब यही x प्लस पंद्रह उठाकर हम यहाँ रख देते हैं, x प्लस पंद्रह ये हमने रख दिया। अब यहाँ पर x लिखा है, यहाँ माइनस टू एक्स लिखा हुआ है, तो हम क्या करेंगे, ये माइनस टू एक्स जो है यहाँ से हम x को हटा देंगे क्योंकि हमने x ले लिया है, यहाँ बचेगा माइनस टू, तो यहाँ पर हम रख देंगे माइनस टू बराबर जीरो। क्लियर हो गई बात। अब एक ब्रैकेट में आ जाएगा x माइनस टू, एक ब्रैकेट में आ जाएगा x प्लस पंद्रह बराबर जीरो। क्लियर हो गई बात। अब यहाँ पर हमें क्या करना होगा, x की वैल्यू निकालनी होगी। एक ब्रैकेट में x माइनस टू बराबर जीरो, दूसरे ब्रैकेट का x प्लस पंद्रह बराबर जीरो। तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी x बराबर टू एक तो x की वैल्यू ये आ गई और यहाँ से x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, माइनस का पंद्रह। उम्मीद करता हूँ ये आपके समझ में आ गया होगा कि दोनों x की वैल्यूज़ कैसे निकली। क्लियर हो गई बात। अब आगे देखते हैं अगला यहाँ पर प्रश्न क्या कह रहे हैं। अगला प्रश्न है, एक वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर है तो वृत्त की त्रिज्या निकालो। तो वृत्त का आपको क्षेत्रफल का फार्मूला मालूम होना चाहिए, वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है। सबसे पहले तुम देख ले वृत्त का क्षेत्रफल दे कितना रहा है। यहाँ पर वृत्त का क्षेत्रफल है एक सौ चौवन वर्ग सेंटीमीटर और इसका फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, एक सौ चौवन के बराबर कर देते हैं। तो आर स्क्वायर और ये बाईस बटे सात पाई की वैल्यू रख दी बराबर एक सौ चौवन। अब ये बाईस बटे सात उस तरफ भेजेंगे, एक सौ चौवन गुणे सात बटे बाईस हो जाएगा। ठीक, अब यहाँ पर इसको क्या करेंगे, इसको आप सॉल्व कर लीजिए। तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो 22 से जब हम एक सौ चौवन को काटेंगे तो आ जाएगा सात, बाईस सत्ते होता है एक सौ चौवन, तो सात गुणे सात आएगा। तो आर की वैल्यू रखेंगे, जब ये स्क्वायर हटाएंगे तो उधर अंडर रूट लग जाएगा, तो उनचास, सात सत्ते उनचास हो गया। तो आर की वैल्यू कितनी आ गई, सात। उनचास किसका वर्ग होता है, सात का होता है, तो आर की जो वैल्यू आ गई वो आपकी आ गई सात सेंटीमीटर। क्लियर हो गई बात, उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। अब देखिए यहाँ पर फिर से एक गुणनखंड वाला प्रश्न आ गया। गुणनखंड के प्रश्न बहुत आते हैं, आप इसको अच्छे से समझ लीजिए कैसे किया जाता है, क्योंकि गुणनखंड का ये मान के चलिए कम से कम तीन चार नंबर के हर हाल में आपकी परीक्षा में आना ही आना है। ये दे रखा है चार एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस एक, इसको सॉल्व कर लीजिए। तो पाँच एक्स को दो फॉर्म में तोड़ लीजिए, चार x plus x plus one, यहाँ से चार एक्स कॉमन ले लेते हैं तो बचेगा एक्स प्लस वन, इसी एक्स प्लस वन को उठाकर यहाँ रख देते हैं एक्स प्लस वन। तो यहाँ देखा एक्स है, यहाँ भी एक्स आ गया, तो दोनों में एक्स एक्स है, तो जब काट देंगे तो बचेगा प्लस का वन, यहाँ पर हमने रख दिया। एक ब्रैकेट में आ जाएगा फोर एक्स प्लस वन, एक ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स प्लस वन। यहाँ पर केवल गुणनखंड करने थे तो यही इसका उत्तर हो जाएगा। अगर बराबर में लगा होता जीरो तो यहाँ पर फिर हमें x की वैल्यू निकालनी पड़ती, तब जाकर फाइनल आंसर आता। उम्मीद करता हूँ कि ये आपके समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों बात कर लेते हैं जो वर्ष 2018 में प्रश्न पत्र आया था उसको कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पर इसका जो पहला प्रश्न है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न बताया जा रहा है वह छोटी से छोटी प्राकृतिक संख्या ज्ञात कीजिए जिसे उन्नीस चौवालीस इक्यानवे में घटाने पर शेष फल पूर्ण वर्ग हो जाए। देखिए जब घटाने और जोड़ने की बात आएगी तो जो वर्गमूल निकाला जाएगा वो आपका भाग विधि से निकाला जाएगा। तो भाग विधि से कैसे निकालते हैं, तो उन्नीस चौवालीस थोड़ा नीचे लिखते हैं, उन्नीस, चौवालीस और इक्यानवे। तो जब इसका हम निकालेंगे, कैसे निकालेंगे वो देखिए। सबसे पहले हम लोग जोड़े बना लेते हैं, इक्यानवे का जोड़ा बना लेंगे, चौवालीस का जोड़ा बना लेंगे, उन्नीस का जोड़ा बना लेंगे। अब यहाँ पर वर्ग पढ़ेंगे, जैसे दो दूना चार, तीन तिया नौ, चार चौको सोलह, पाँच पचे पच्चीस, तो पाँच पचे पच्चीस ज़्यादा हो रहा है, हमें उन्नीस में देखना है, जो जोड़ा बना है उसमें देखना है पहले। तो चार चौको सोलह, चार बार ले जाते हैं, चार चौको हो गया सोलह, तो उन्नीस में सोलह घटा दिया तो आया तीन, ठीक है। अब यहाँ पर पूरा अगला जोड़ा उतार लेंगे चौवालीस, और ये जो चार यहाँ था इसमें जोड़ेंगे, चार और चार जोड़ेंगे तो हो जाएगा आठ। अब आठ के आगे ऐसी संख्या लिखेंगे जो यहाँ लिखे वही यहाँ पर भी लिखना है। तो हम कैसे इसको पता करें कि यहाँ पर कौन सी संख्या आ सकती है। जैसे यहाँ पर देखिए एक संख्या यहाँ पर छोड़ दीजिए, चार है इसको छोड़ दीजिए, यहाँ पर कितना बचा चौंतीस, चौंतीस बता, तो आठ का पहाड़ा पढ़िए, चौंतीस से ज्यादा ना हो, आठ चौको बत्तीस, ठीक है। तो एक बार चार से और मल्टीप्लाई, चार यहाँ लिखेंगे तो चार यहाँ भी लिखेंगे। अब इस चार का चौरासी में करेंगे मल्टीप्लाई, तो चौरासी चौको होगा कितना तीन सौ छत्तीस, तो तीन सौ छत्तीस घटाएंगे तीन सौ चौवालीस में तो बचेगा आठ। अब अगला जोड़ा उतार लीजिए आठ सौ इक्यानवे। अब ये जो चार था जिससे हमने मल्टीप्लाई किया था वो इसमें जोड़ना पड़ेगा, तो ये आपका हो जाएगा अट्ठासी। क्लियर हो गई बात। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि ये अट्ठासी है, यहाँ आठ सौ इक्यानवे है, तो अगर हम यहाँ पर इसके दो अंक छोड़ दें, इसके दो अंक छोड़ दें और इसका एक अंक छोड़ दें, तो यहाँ बचेगा आठ, यहाँ बचेगा आठ, तो आठ एक कम आठ जाएगा, तो एक यहाँ लिख दिया। तो एक का गुणा आठ सौ इक्यासी में करेंगे तो आठ सौ इक्यासी का जब गुणा करेंगे तो शेष कितना बच रहा है, दस बच रहा है शेष। अब ऐसे प्रश्न में जितना शेष होता है वही संख्या इसका आंसर हो जाती है घटाने वाली कंडीशन में। जैसे यहाँ पर कह रहा है वो छोटी से छोटी प्राकृतिक संख्या ज्ञात करो जिसे उन्नीस चौवालीस इक्यानवे में घटाने पर शेष फल पूर्ण वर्ग हो जाए। देखिए उन्नीस चौवालीस इक्यानवे में जो दस है ना वो एक्स्ट्रा है, तभी तो यहाँ पर शेष बच रहा है, अगर एक्स्ट्रा ना होता तो शेष ना बचता, है ना, यही तो बात है। तो जब उन्नीस चौवालीस इक्यानवे में दस को हम घटा देंगे तो जो शेष फल बचेगा वही पूर्ण वर्ग होगा। क्लियर हो गई बात, उम्मीद करता हूं ये आपके समझ में आ गया होगा। अगला यहाँ पर प्रश्न करते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहे हैं कि एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और आपका माइनस सिक्स का गुणनखंड करना, केवल गुणनखंड करना और कुछ नहीं करना। तो यहाँ पर x को दो पार्ट में तोड़ लीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस का two x minus six. Clear. अब इसको कॉमन ले लीजिए, एक्स स्क्वायर, एक्स स्क्वायर में एक्स कॉमन लेंगे बचेगा एक्स, तीन एक्स में एक्स कॉमन लेंगे तो बचेगा माइनस का तीन। अब जो यहाँ पर कॉमन लिया सेम टू सेम आप ऐसे ही उठा के यहाँ रख दीजिए, एक्स माइनस तीन। यहाँ पर x को कंपेयर कर लीजिए, ये प्लस टू एक्स है, ये x है, तो यहाँ से अगर हम x कॉमन ले चुके हैं, x कटेगा तो प्लस टू बचेगा, तो हमने यहाँ पर प्लस टू रख दिया, तो एक ब्रैकेट में x प्लस टू आ जाएगा, एक ब्रैकेट में x माइनस थ्री आ जाएगा। यही इसका आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पर केवल गुणनखंड करने को कहा गया। क्लियर हो गई बात। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है sec thirty minus two cot forty five plus minus four by root three sine thirty plus two cos zero. तो सेक थर्टी की हम वैल्यू रख लेते हैं सीधा। तो सेक थर्टी की वैल्यू कितनी होती है, two by root three. Two cot forty five की वैल्यू कितनी होगी, कॉट फोर्टी फाइव की वैल्यू हो जाएगी वन, और क्या है minus four by root three sine thirty की वैल्यू कितनी होती है, साइन थर्टी की होती है one by one by two, और प्लस टू कॉस जीरो है, two cos zero, cos zero की कितनी वैल्यू होती है, वन होती है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, टू बाय रूट थ्री ये लिख दिया, अब टू इंटू वन कितना होगा, माइनस टू हो जाएगा। अब ये टू से फोर को कटेगा तो ये हो जाएगा minus two upon root three, minus two upon root three और टू वन जा टू, ठीक है। अब यहाँ आप देखेंगे ये प्लस का टू बाय रूट थ्री, ये माइनस का टू बाय रूट थ्री कट जाएगा, ये माइनस का टू है, ये प्लस का टू है, सब कट जाएगा, उत्तर आपका आ जाएगा जीरो। क्लियर हो गई बात। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपके समझ में आई होगी। कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट में बताना ना भूलिएगा। अगला यहाँ पर प्रश्न है, दो सिक्का उछालने पर क्या परिणाम प्राप्त होंगे। तो दो सिक्का उछालेंगे तो कुल परिणाम प्राप्त होंगे चार। कैसे प्राप्त होंगे वो भी आप देख लीजिए। देखिए जब आप दो सिक्का उछालेंगे तो पहली कंडीशन आ सकती है दोनों में हेड हेड आ सकता है, या फिर पहले में हेड आ जाए दूसरे में टेल आ जाए, या फिर पहले में टेल आ जाए दूसरे में हेड आ जाए, या फिर दोनों में आपका टेल टेल आ सकता है। तो जब दो सिक्के उछालेंगे तो कुल चार परिणाम प्राप्त होंगे और कंडीशन आपके सामने रख दी है, या तो हेड हेड आ जाएगा, या तो हेड टेल आ जाएगा, या तो टेल हेड आएगा, या तो टेल टेल आ जाएगा। क्लियर हो गई बात। आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पर प्रश्न क्या कह रहे हैं, अगला प्रश्न है किसी शंकु की तिरछी ऊंचाई 21 सेंटीमीटर, त्रिज्या 8 सेंटीमीटर, तो शंकु का वक्र पृष्ठ ज्ञात करो। तो शंकु का वक्र पृष्ठ आपको पहले पता होना चाहिए कितना होता है। तो शंकु का वक्र पृष्ठ होता है pi R L, pi R L. तो पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात, आर यानी त्रिज्या यहाँ पर दे रखी है आठ, एल यानी तिरछी ऊंचाई आपको दे रखी है इक्कीस। अब बताइए क्या बचा यहाँ पर, कुछ नहीं बचा, सिर्फ सॉल्व करना है। बाईस गुणे आठ, ये सात से इक्कीस घटेगा, सात तीन इक्कीस हो जाएगा, यानी बाईस गुणे आठ गुणे तीन बराबर कितना होगा, हो जाएगा पाँच सौ अट्ठाईस सेंटीमीटर स्क्वायर। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी। वक्र पृष्ठ का फॉर्मूला लगा दिया, जो वैल्यूज दे रखी प्रश्न में वैल्यूज रख दी, आपका आंसर आ गया। आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पर जो प्रश्न आपके सामने है, अंडर रूट तीन सौ तैंतालीस, तीन सौ तैंतालीस का क्यूब रूट है और स्क्वायर रूट पूछ रहे हैं पाँच सौ छिहत्तर का, इनका क्या आएगा। तो देखो तीन सौ तैंतालीस का जो घनमूल होता है वो होता है सात, पाँच सौ छिहत्तर का जो वर्गमूल होता है वो होता है चौबीस। देखिए यहाँ पर तीन लगा तो ये इसका घनमूल निकालेंगे, यहाँ पर कुछ नहीं लगा तो इसका वर्गमूल निकालेंगे। सात गुणे चौबीस इसका उत्तर आएगा एक सौ अड़सठ। क्लियर हो गई बात, कोई भी डाउट यहाँ पर नहीं होना चाहिए। अब दोस्तों यहाँ पर हम बढ़ते हैं, जो बैच 2017 का पेपर आया था वर्ष 2019 में, तो यहाँ पर क्या पहला क्वेश्चन है उसको आप देख सकते हैं। जैसे यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन पूछा गया है कि 8000 का घनमूल निकालो, 8000 का घनमूल निकालो। तो क्या करते हैं, 8000 का घनमूल निकाल लीजिए, तो जोड़े बना लीजिए दाईं तरफ से, ये एक जोड़ा बनेगा, एक ये जोड़ा बन रहा है, तो इसका ले लेते हैं एक जीरो, और आठ किसका घन, आठ किसका घन होता है, दो का होता है, तो यहाँ पर आपका कितना उत्तर आ जाएगा, ये आपका आ जाएगा बीस। ठीक, या तो आप इसको ऐसे निकाल लीजिए, ठीक है, और या तो आप आठ हजार के गुणनखंड कर लीजिए, उससे भी निकाल सकते हैं, लंबा प्रोसेस है। दो से भाग देंगे चार हजार आएगा, फिर दो से भाग देंगे दो हजार आएगा, फिर दो से भाग देंगे एक हज़ार आएगा। इस तरह करके आप सब कुछ निकाल लेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, आपका तब भी उत्तर बीस ही आएगा। ठीक है, तो आठ हज़ार का जो घनमूल होगा वो आपके सामने आ गया बीस। क्लियर हो गई बात। चलो अब आगे देख लेते हैं, अगला प्रश्न क्या कह रहे हैं यहाँ पर, सोलह एक्स स्क्वायर, सोलह एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस बराबर जीरो। तो यहाँ पर क्या होगा, सॉल्व करना है, तो यहाँ पर मतलब x की वैल्यू निकालनी है, तो x की वैल्यू निकाल लो, पच्चीस को उस तरफ भेजो, सोलह एक्स स्क्वायर इधर पच्चीस माइनस में इधर आएगा प्लस में हो जाएगा, यहाँ से सोलह को हटाओ इधर भेजो, इधर मल्टीप्लाई में है तो इधर डिवाइड में आ जाएगा, पच्चीस बटे सोलह, यहाँ से स्क्वायर हटाओगे तो एक्स स्क्वायर अंडर रूट पच्चीस बटे सोलह, अब पच्चीस का स्क्वायर रूट कितना होगा, पाँच होगा, सोलह का कितना होगा, चार होगा, तो इसका उत्तर कितना है, x बराबर पाँच बटे चार। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, बारह बारह तेरह बारह दस का बहुलक बताओ। बहुलक तो बड़ा आसान होता है, बहुलक क्या होता है, जो संख्या सबसे ज़्यादा बार होगी वही आपकी बहुलक हो जाएगी। तो बहुलक आप समझ गए क्या होगा, बहुलक यहाँ पर बारह हो जाएगा क्योंकि बारह सबसे ज़्यादा बार आ रही है। अब यहाँ पर अगला प्रश्न आप देखिए क्या कह रहे हैं, प्रश्न संख्या नौ है, दस सेंटीमीटर लंबे और तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर चौड़े आयत को लंबाई के परितः घुमाने पर बेलन के आयतन को ज्ञात करो। तो यहाँ पर किसके परितः घुमाया जा रहा है, लंबाई के परितः घुमाया जा रहा है, तो यहाँ पर जो परिधि हो जाएगी वो लंबाई के बराबर हो जाएगी, तो परिधि हो गई आपकी दस सेंटीमीटर। तो परिधि का फॉर्मूला लगा दीजिए, टू पाई आर बराबर दस, तो आर की वैल्यू निकाल लीजिए, दस बटे दो पाई की वैल्यू रख दीजिए बाईस गुणे सात, ठीक है। तो ये आपकी कितनी, ये आपकी आर निकल के आ जाएगी सामने। तो आर इसका निकाल लीजिए, दो से काट दीजिए दस को तो आ जाएगा पाँच गुणे सात बटे बाईस, यानी ये हो जाएगी आपकी पैंतीस बटे बाईस। और जो आपका एच होगा, एच क्या होगा, एच आपकी हो जाएगी चौड़ाई, तो ये हो जाएगी तीन दशमलव पाँच, यानी आपका आर भी निकल गया, एच भी आ गया। अब आप सीधा क्या करेंगे, आप इसका फॉर्मूला लगा दीजिए बेलन के आयतन का। तो बेलन के आयतन का फार्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई बाईस बटे सात, आर आपका कितना निकला है, आर देख सकते हैं पैंतीस बटे बाईस है, तो पैंतीस बटे बाईस आप यहाँ रख दीजिए, पैंतीस बटे बाईस, स्क्वायर है तो दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, पैंतीस बटे बाईस, पैंतीस बटे बाईस, और एच आपका तीन दशमलव पाँच। अब आप इसको आप सॉल्व कर लीजिए तो आपका यहाँ पर इसका उत्तर आ जाएगा। इसको काट लीजिए जो कटने लायक है, सात पच्चे पैंतीस, ठीक, बाईस बाईस कट जाएगा। अब ऊपर कितना बचा, पाँच गुणे पैंतीस गुणे तीन दशमलव पाँच बटे में बाईस। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं सात का गुणा करेंगे, सॉरी पाँच गुणे पैंतीस गुणे तीन दशमलव पाँच, जब इसका गुणा करेंगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा आपका लगभग छः सौ बारह दशमलव पाँच बटे बाईस। अब छः सौ बारह को जब हम पाँच से बाईस से डिवाइड करेंगे तो ये आपका उत्तर आएगा करीबन सत्ताईस दशमलव चौरासी। तो यहाँ पर जो बेलन का आयतन निकल के आ गया वो आपका आ गया सत्ताईस दशमलव चौरासी। उम्मीद करता हूँ इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आगे देखते हैं अगला जो प्रश्न यहाँ पर बोला जा रहा है कि समीकरण, क्या बोला जा रहा है प्रश्न में, समीकरण एक्स स्क्वायर प्लस नौ माइनस छः एक्स। तो इसको सॉल्व करेंगे तो सबसे पहले अरेंज कर लेते हैं एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स प्लस नौ, इसको सॉल्व कर लीजिए तो छः एक्स को दो पार्ट में तोड़ लीजिए तो माइनस तीन एक्स माइनस तीन एक्स प्लस नौ। अब तीन तीन एक्स में क्यों तोड़ा गया है, क्योंकि तीन तीन जोड़ेंगे तो छः आ जाएगा और तीन तीन का गुणा करेंगे तो नौ आ जाएगा। अब यहाँ पर x को कॉमन ले लीजिए, एक्स स्क्वायर से x कॉमन लिया तो x बचा, माइनस तीन एक्स में x कॉमन लिया तो माइनस का तीन बच गया। अब यही x माइनस तीन उठाकर हमने यहाँ रख दिया। अब इसको कंपेयर कर लीजिए, यहाँ माइनस तीन एक्स लिखा है, यहाँ x लिखा है, यानी x अगर यहाँ से हटा दे तो बचेगा माइनस तीन, तो ये हमने माइनस तीन लिख दिया, ठीक। अब यहाँ पर एक ब्रैकेट में आ गया x माइनस तीन, दूसरे ब्रैकेट में भी x माइनस तीन आ रहा है, तो यानी दोनों में सेम आ रहा है, तो किसी एक का उठा लीजिए, x माइनस तीन बराबर जीरो, x बराबर तीन वैल्यू आ जाएगी। यहाँ पर कोई डाउट नहीं होना चाहिए, देख लीजिए ध्यान से। ओके, चलो अब आगे देखते हैं। अगला जो प्रश्न यहाँ पर कहा जा रहा है कि cot 45 minus sine square 45 cos square 45 plus sine 90। सीधा हम वैल्यू रखते हैं तो कॉट 45 की वैल्यू होती है 1 माइनस साइन स्क्वायर 45, तो साइन 45 की वैल्यू कितनी होती है one by root two, sorry one by root two, लेकिन यहाँ पर स्क्वायर बोला जा रहा है तो इसको स्क्वायर कर दीजिए, ये हमने स्क्वायर कर दिया। अब minus cos square 45, cos 45 की भी वैल्यू कितनी होती है वन बाय रूट टू, तो इसका भी आप कर दीजिए स्क्वायर प्लस साइन 90, तो साइन 90 कितना होता है वन होता है। तो अब देखिए ये वन ये वन हो गया आपका टू, ये वन बाय रूट टू का जब स्क्वायर करेंगे तो आएगा वन बाय टू, और वन बाय रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो वन बाय टू, तो ये आधा ये आधा दोनों जुड़ जाएंगे, सेम साइन है, एक आ जाएगा, दो माइनस एक, इसका उत्तर कितना आएगा एक। उम्मीद करता हूँ ये भी आपके समझ में आएगा। सीधा वैल्यू रख दीजिए, सॉल्व कर लीजिए जहां भी सॉल्व करने लायक है। आगे बढ़ते हैं। अब अगला यहाँ पर जो प्रश्न है, जो अभी पिछले माह में पेपर आया था, उसको सॉल्व कर लेते हैं। उसमें कौन-कौन से प्रश्न हैं। ये बैच 2018 का पेपर है, ठीक है, जो पिछले महीने हुआ था। तो यहाँ पर जो पहला प्रश्न बताया जाता है, दो सिक्कों को एक साथ उछाला जा रहा है तो दोनों सिक्कों पर एक साथ शीर्ष आने की संभावना ज्ञात कीजिए। देखिए जब दो सिक्के एक साथ उछाले जाएंगे तो कुल परिणाम कितने प्राप्त होंगे, चार परिणाम प्राप्त होंगे। अभी हमने आपको बताया था, या तो एच एच आएगा, या तो एच टी आएगा, या तो टी एच आएगा, या तो दोनों में टी टी आ जाएगा। ठीक है, तो कुल परिणाम कितने प्राप्त होंगे, चार। लेकिन बोल रहे हैं दोनों सिक्कों पर एक साथ शीर्ष आने की संभावना, तो दोनों सिक्कों पर एक साथ शीर्ष आने की संभावना कितनी है, मात्र एक है। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है संभावना कितनी होगी, तो संभावना का फॉर्मूला होता है कि कुल संभावित परिणाम, तो कुल संभावित परिणाम कितने हैं, सॉरी संभावित परिणाम कितने हैं, एक है, और कुल परिणाम कितने हैं, चार है, तो उसको नीचे रख देंगे तो संभावना आपकी निकल के आ गई एक बटे चार। उम्मीद करता हूँ ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। चलो अब प्रश्न संख्या देखते हैं सात, यहाँ पर क्या कह रहे हैं। प्रश्न संख्या सात आपके सामने है, एक लंब वृत्तीय बेलन के आधार का क्षेत्रफल 100 सेंटीमीटर है, यदि बेलन की ऊंचाई 10 सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन ज्ञात करो। देखो आधार का क्षेत्रफल बोल रहे हैं, तो आधार कैसा होता है, आधार गोल होता है, तो गोल का क्षेत्रफल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर होता है। तो यानी यहाँ पर दे रखे हैं कि पाई आर स्क्वायर आपको दे दी है 100 सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक। और फिर उसके बाद ऊंचाई दे रखी है, ऊंचाई यानी एच दे रखी है, कितनी दे रखी है, वो दे रखी है 10 सेंटीमीटर, ठीक। अब यहाँ पर पूछा क्या जा रहा है कि आयतन निकालो, तो आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, बेलन के आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई आर स्क्वायर आपको 100 दे रखा है, एच कितनी दे रखी है, 10 दे रखी है, तो 100 गुणे 10 आपका कितना हो जाएगा, 1000 सेंटीमीटर क्यूब। आसान था, आसानी से आपका सॉल्व हो गया। ओके, पाई आर स्क्वायर यानी आधार का क्षेत्रफल दे रखा है 100, तो हमने ये आधार का क्षेत्रफल कितना होगा, आधार कैसा होता है, गोल होता है, तो क्षेत्रफल उसका कैसा होगा, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। पाई आर स्क्वायर बराबर हमने रख दिया 100 और ऊंचाई दे रखी है 10 सेंटीमीटर, तो आयतन का फॉर्मूला लगा दीजिए। बेलन के आयतन का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, तो पाई आर स्क्वायर 100 दे रखा तो 100 वैल्यू रख दी, एच की वैल्यू दे रखी 10, दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, 1000 सेंटीमीटर क्यूब आ गया। अब अगला प्रश्न यहाँ पर आप देखिए, समीकरण x square plus seven x plus ten बराबर जीरो, यहाँ पर इसको हल करना है, यानी x की वैल्यू निकालनी है, तो सात एक्स को दो फॉर्म में तोड़ लेते हैं, पाँच एक्स प्लस दो एक्स प्लस टेन बराबर जीरो, ठीक। अब यहाँ से एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स में हम एक्स को कॉमन लेंगे तो यहाँ से बचेगा एक्स और यहाँ से बचेगा पाँच, ठीक। अब यहाँ पर यही एक्स स्क्वायर एक्स प्लस पाँच उठाकर यहाँ रख देते हैं, ठीक। अब यहाँ पर टू एक्स को हम देखेंगे, यहाँ टू एक्स है, यहाँ एक्स है, तो यहाँ एक्स काटेंगे तो प्लस टू बचेगा, तो यहाँ पर हम ब्रैकेट के बाहर प्लस टू लिख देते हैं बराबर जीरो। तो यहाँ पर एक ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स प्लस टू, दूसरे ब्रैकेट में आ जाएगा एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो, ठीक। अब यहाँ पर से हम एक्स प्लस टू से बराबर जीरो करेंगे, एक्स प्लस पाँच को अलग जीरो करेंगे, ठीक। अब यहाँ पर x की वैल्यू निकालेंगे, टू को उस तरफ भेजेंगे ये हो जाएगा माइनस का टू, पाँच को उस तरफ भेजेंगे ये हो जाएगा माइनस का पाँच। तो यहाँ पर देखिए x की दो वैल्यू निकल के आ गई, एक आ गई माइनस टू और दूसरी निकल के आ गई माइनस पाँच। देखिए जब बराबर जीरो लगा होगा तो वहाँ पर x की वैल्यू निकालनी होगी, अगर बराबर जीरो नहीं लगा है तो बस ये स्टेप करके आप खत्म कर दीजिए। क्लियर हो गई बात। आगे देखते हैं अगला प्रश्न यहाँ पर क्या कहा जा रहा है। अगला प्रश्न है, एक वृत्त की त्रिज्या दूसरे वृत्त की त्रिज्या की चार गुनी है। तो अगर हम दूसरे वृत्त की त्रिज्या मान लें x, दूसरे वृत्त की त्रिज्या अगर हम x मान लें तो जो पहला वृत्त होगा उसकी त्रिज्या कैसे निकलेगी, उसकी चार गुना है तो वो निकल आएगी चार एक्स। क्लियर हो गई बात। तो दूसरे वृत्त की त्रिज्या x है तो पहले वृत्त की त्रिज्या चार एक्स हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है कि एक वृत्त की त्रिज्या दूसरे वृत्त की त्रिज्या की चार गुनी। अब दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का अनुपात ज्ञात करो, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं पहले वृत्त का क्षेत्रफल वो होता है पाई आर स्क्वायर, अनुपात लगा दिया। दूसरे वृत्त का क्षेत्रफल हमने इधर लिख दिया, ये भी पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर पहला वृत्त की जो त्रिज्या होगी वो निकाल लीजिए, ये है फोर एक्स, तो आर की जगह हम रख देते हैं फोर एक्स। ठीक है, यहाँ आप देख सकते हैं फोर एक्स स्क्वायर, और यहाँ पर हम क्या लिखेंगे आर स्क्वायर, ये दूसरा वृत्त की त्रिज्या कितनी थी, एक्स थी, तो एक्स स्क्वायर कर दिया। क्लियर हो गई बात। पाई पाई आपने काट दिया, यहाँ बचा सोलह एक्स स्क्वायर, ये चार का स्क्वायर करेंगे सोलह आएगा, एक्स का स्क्वायर करेंगे एक्स स्क्वायर आ जाएगा, यहाँ एक्स स्क्वायर है। अब एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट गया, ये आपका आ गया सोलह अनुपात एक। तो यहाँ पर आप समझ गए, यहाँ पर अगर पहले वृत्त की त्रिज्या चार एक्स है, दूसरे वृत्त की त्रिज्या अगर एक्स है, तो इन दोनों वृत्तों के जो क्षेत्रफल का अनुपात होगा वो आपका आ जाएगा सोलह अनुपात एक। उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आई होगी। ओके, चलो अब आगे देखते हैं। अगला यहाँ पर प्रश्न क्या बोला जा रहा है कि A B C D, A B C D कैसा चतुर्भुज है, वो है चक्रीय चतुर्भुज। कैसा चतुर्भुज है, चक्रीय चतुर्भुज है। जैसे मान लेते हैं कि ये आपका एक वृत्त दे रखा है, ठीक, ये आपका वृत्त हो गया। अब यहाँ पर हम इसको बना देते हैं, इसके अंदर एक बना देंगे चक्रीय चतुर्भुज। तो अगर चतुर्भुज के चारों शीर्ष वृत्त की परिधि पर पड़ रहे हों तो ऐसा चतुर्भुज आपका कहलाएगा चक्रीय चतुर्भुज। इसके हम नाम दे देते हैं ए बी सी और डी। ठीक है, यहाँ पर बोला जा रहा है ए जो है वो आपका है पचपन, ठीक, बी कितना है, बी आपका बताया जा रहा है ये साठ है। ठीक है, अब ये पूछा जा रहा है सी और डी का मान ज्ञात करो। तो सी और डी का मान कैसे ज्ञात करेंगे, आपको मालूम है जो चक्रीय चतुर्भुज होते हैं वहां पर सम्मुख कोणों का योग कितना होता है, सम्मुख कोणों का योग 180 के बराबर होता है। ठीक है, 180 के बराबर होता है सम्मुख कोणों का योग। तो ए का जो सम्मुख कोण है सी, तो ए Angle A plus angle C बराबर कितना होगा, 180 होगा। ठीक है, एंगल ए और एंगल सी को जब जोड़ेंगे तो 180 होगा। अब यहाँ पर एंगल ए तो 55 दे रखा है, तो 55 को जब हम बराबर की उस तरफ ले जाएंगे एंगल सी निकालने के लिए, तो एंगल सी कितना निकल के आ जाएगा, वो आ जाएगा 125। यानी हम ये कह सकते हैं कि अगर हमें एंगल सी चाहिए तो हम सामने वाले कोण को 180 में घटा देंगे, सीधा आपका उत्तर आ जाएगा। इसी तरह जब हम एंगल डी को निकालेंगे तो 180 में सामने वाले को घटा देंगे, तो 180 में जब हम 60 को घटाएंगे तो ये आपका आ जाएगा 120। उम्मीद करता हूं कि ये आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। ठीक है, अब आगे देखते हैं अगला प्रश्न क्या बोला जा रहा है। अगला प्रश्न जो यहाँ पर है वो बोल रहे हैं कि sine thirty plus cos sixty plus tan forty five. तो साइन थर्टी की वैल्यू होती है एक बटे दो, कॉस सिक्सटी की वैल्यू होती है आपकी एक बटे दो, और जो आपका टेन फोर्टी फाइव होता है उसकी वैल्यू होती है एक। तो आप यहाँ आप सॉल्व कर लीजिए, आधा और आधा एक प्लस एक बराबर उत्तर इसका आ गया दो। यहाँ पर अगर कोई डाउट हो तो आप नीचे हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। कोई भी प्रश्न, जितने भी हमने यहाँ पर प्रश्न करा दिया आपको, उनमें किसी भी प्रश्न में आपको डाउट नहीं होना चाहिए। अगर कोई भी डाउट होता है तो आप हमें नीचे कमेंट में बता दीजिएगा। तो दोस्तों इस तरह हमने बैच 2013 से लेकर बैच 2018 तक जितने भी प्रश्न बताए थे उन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने का जो सेकंड वीडियो था वो हमने यहाँ पर आपको दे दिया। अब कोई भी प्रश्न में डाउट होता है तो नीचे कमेंट में बताइएगा, उसका भी समाधान किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। इसके बाद हम इसका तीसरा वीडियो अपलोड करेंगे। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो चैनल को SUBSCRIBE करके घंटी का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।